फॉर एग्जांपल ऐड ही करना है, मान लीजिए अब मुझे ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है या कोई भी ऑपरेशन करना है, मैं क्या करता हूँ, दोनों के डोमेन का जो इंटरसेक्शन है वो लेता हूँ। अब देखिए ये है ऑल रियल नंबर्स, लेकिन ये है all real number except zero. तो ये जो f प्लस जी मुझे निकालना होगा, इसकी मैपिंग कैसे होगी, आर माइनस ज़ीरो होगी, क्योंकि दोनों का इंटरसेक्शन क्या होगा, ये होगा। देखिए जब भी हम इंटरसेक्ट करते हैं दो चीज़ों को, तो ये पूरा रियल नंबर है, ये सारे रियल नंबर में से इतना सा हिस्सा माइनस हो गया, तो दोनों में जो छोटा होता है उसको हम ले लेते हैं इंटरसेक्शन में, ठीक है ना। इंटरसेक्शन कभी भी निकालना हो तो दोनों में जो छोटा है वो ले लीजिए, ठीक। तो ये हमने छोटा है इसको ले लिया, और आउटपुट तो मुझे मालूम है रियल नंबर ही मिलना है, तो ये तो हो गई मैपिंग। अब f प्लस जी होगा क्या, तो ये बहुत सिंपल है। देखिए f प्लस जी मुझे क्या मिल जाएगा, x plus one upon x मिल जाएगा, सिंपल, क्योंकि f हमारे पास क्या है, आइडेंटिटी फंक्शन यानी x, g क्या है मेरे पास, रेसिप्रोकल फंक्शन यानी कि वन अपॉन एक्स, ठीक। अब ऐसे ही हमें अगर माइनस करना होता तो f माइनस जी में लिख देता, तो ये मुझे x minus one upon x मिलता। अगेन उसकी मैपिंग में माना मैं क्या बोलता, उसका डोमेन तब भी यही रहता, कोडोमेन उसका तब भी यही रहता, ठीक। मल्टीप्लाई डिवाइड की अगर हम बात करें तो, तो देखिए मल्टीप्लाई डिवाइड में भी रिस्ट्रिक्शन तो यही रहेंगे कि मैं इनपुट उसमें जो है ज़ीरो नहीं कर सकता, ठीक। हाँ, आउटपुट क्या मिलेगा ये तो मुझे मालूम है, कोई ना कोई रियल नंबर ही आउटपुट मिलेगा, लेकिन f इंटू जी हम देखते हैं। देखिए f इंटू जी मुझे क्या मिलेगा, x into one upon x, ठीक है, यानी कि वन। तो मुझे आइडेंटिटी फंक्शन और रेसिप्रोकल फंक्शन का आउटपुट है ना, प्रोडक्ट क्या मिल रहा है, सिर्फ वन मिल रहा है। अच्छा, quotient f upon g, f क्या है, x है, और g क्या है, वन अपॉन एक्स है, तो ये मुझे क्या मिल रहा है, x into x, x square मिल रहा है, ठीक है ना। तो sum, sum, difference, product and quotient, ये सारी चीज़ें हम निकाल ले रहे हैं, बस इसमें डोमेन और कोडोमेन इनका ध्यान रखना है, ठीक है। कोडोमेन तो देखिए आप लिखोगे रियल, बिकॉज फंक्शन रियल है तो ऑब्वियसली कोई ना कोई रियल नंबर ही मिलेगा। इनपुट का हमें ध्यान रखना होता है, डिनोमिनेटर कभी भी हमें जीरो नहीं बनाना होता है। तो कॉन्सेप्ट तो हमने समझ लिया। अब देखिए आप इसको लिखोगे कैसे, लाइक <clears throat> सम अगर मुझे लिखना है तो मैं लिख लूँगा एफ प्लस जी, ठीक है, x is equal to x plus one upon x, ये मैं लिखूँगा, ठीक है। और यहाँ पे लिख दूंगा for all x belongs to set of all real numbers except zero, ठीक है ना। हम्म, माना मुझे सारी चीज़ बतानी है। एफ प्लस जी क्या होगा भाई, एक्स, एफ प्लस जी जो है x plus one upon x होगा फॉर ऑल एक्स, जो एक्स वो एक्स कैसा है, कोई भी रियल नंबर होता है एक्स एक्सेप्ट, कोई भी रियल नंबर हो सकता है एक्सेप्ट जीरो, ठीक है। फिर एफ माइनस जी अगर मुझे लिखना है तो मैं लिख लूँगा एफ माइनस जी x, ठीक है, is equal to x minus one upon x, ठीक है, for all x belongs to. मुझे ये चीज़ मेंशन ज़रूर करनी है कि भाई ये जो, अ, एक्स है वो कहाँ पे है। हम्म, जैसे मैंने, अ, एफ जी लिखा, एफ जी एक्स है ना, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या, क्या मिला था मुझे, वन मिला था, यही मिला था, हाँ, प्रोडक्ट मुझे वन मिला था for all x belongs to any real number except zero. माना मैं यहाँ पे ये कहना चाह रहा हूँ मैं इनपुट क्या क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे मुझे मतलब किस रूल को फॉलो करना है, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें। इसी तरह से एफ अपॉन जी के लिए भी हम क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर लिखेंगे, जैसे कि हमें यहाँ पे मिला था, ठीक है, एक्स स्क्वायर, ठीक है, फॉर ऑल। अच्छा, एफ अपॉन जी एक्स लिख लेंगे, ठीक है, for all x belongs to R minus zero, ठीक है ना। ये तो हो गया इसको मतलब प्रेजेंट करने का तरीका, कंसेप्ट तो आपने समझ ही लिया, ठीक है। तो देखिए ये होमवर्क है आपके लिए, अ, दो क्वेश्चन है। आपको बोला एफ मैप्स, अ, टू से लेके इन्फिनिटी, ठीक है, टू पे क्लोज है, इन्फिनिटी पे ओपन है, इन्फिनिटी पे हमेशा ओपन ही होता है, to R and minus two से इन्फिनिटी आर, एफ एक्स आपको दिया हुआ है root of x minus two, g x आपको दिया हुआ है root of x plus two. आपको यहाँ पे, अ, मैंने पूरा लिखा नहीं है, एफ एक्स आपको ये दिया, जी एक्स आपको ये दिया, आपको इनका सम एंड डिफरेंस मतलब f plus g and f minus g, ठीक है, ये दो चीज़ें निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, डोमेन का कॉमन पॉइंट क्या है वो निकालोगे, फिर जैसे कि हमने क्वेश्चंस किया था एफ प्लस जी और एफ माइनस जी निकालोगे। सिमिलरली, अ, ये क्वेश्चन है आपको एफ एक्स दिया हुआ one upon x plus four, g x आपको दिया है x plus four whole cube, आपको बोला है f and g are real functions, codomain इसका रियल है, मतलब इसमें इनपुट हम डालेंगे तो हमें आउटपुट जो है रियल नंबर मिलेगा, लेकिन इनपुट क्या डालेंगे वो हमें देखना होगा। इसमें ये सारी चीज़ें निकालनी है, एफ प्लस जी निकालना है, f minus g, f into g, f upon g, one upon f, one upon g, ठीक है, ये सारी चीज़ें निकालनी है। अब देखिए डोमेन के लिए, लाइक ये जो एफ एक्स है इसके डोमेन के लिए अब आपको बोला रियल फंक्शन है, मतलब इनपुट भी रियल नंबर के सेट से ही करना पड़ेगा, लेकिन हाँ रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं। अब देखिए इसमें हम कुछ भी पुट कर सकते हैं, बस ऐसा नंबर पुट नहीं कर सकते जहां पे ये क्या हो जाए, डिनोमिनेटर जीरो हो जाए। यानी कि अब मुझे देखना है ये जीरो कब होगा, डिनोमिनेटर यानी एक्स प्लस फोर जीरो कब होगा, ये जीरो तब होगा जब एक्स जो है माइनस फोर बन जाएगा, ठीक है, बात समझ में आई? X plus four is equal to अगर मैं जीरो डालता हूँ तो एक्स मुझे माइनस फोर मिल जाता है। दैट मीन्स ये जो एफ फंक्शन है इसका जो डोमेन है वो क्या हो जाएगा, any real number except minus four, ठीक है। मैप तो ये रियल नंबर पे ही करेगा क्योंकि आपको बोला है रियल फंक्शन है, तो ऑब्वियसली आउटपुट आपको कोई ना कोई रियल नंबर ही मिलेगा। तो ये इसका डोमेन आ गया है आर माइनस माइनस फोर। ऐसे ही जी का, अब देखिए जी में तो कोई रिस्ट्रिक्शन है नहीं, है ना, क्योंकि ये डिनोमिनेटर में नहीं है, तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो, अ, एफ प्लस जी बहुत इजीली आ जाएगा, बस आपको डोमेन का ध्यान रखना है, एफ माइनस जी आ जाएगा, एफ इंटू जी आ जाएगा। ये f upon g, one upon f, one upon g, बस इनका हमें थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा।
जब मैं एफ अपॉन जी कर रहा हूँ, देखिए वैसे तो ये क्वेश्चन आपको बनना चाहिए, एफ अपॉन जी जब मैं कर रहा हूँ तो मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ, एफ क्या है वन अपॉन एक्स प्लस फोर और जी क्या है मेरे पास एक्स प्लस फोर का होल क्यूब, जो कि मुझे फर्दर हाँ क्या मिल जाएगा वन upon x plus four whole power four, ये मिल जाएगा। ठीक है, ये मुझे किसकी वैल्यू मिली, एफ अपॉन जी की वैल्यू मुझे क्या मिल गई, one upon x plus four whole power four. अब यहाँ पे आ, मैं क्या इनपुट नहीं कर सकता, माइनस फोर इनपुट नहीं कर सकता। ऐसी वन अपॉन एफ है तो यहाँ पे मैं क्या इनपुट नहीं कर सकता, वो सारी चीज़ें मुझे देख के जो है इन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए हाँ मुझे इसको सॉल्व करना है। ठीक है, ये दो क्वेश्चन और हैं जो आपके होमवर्क में है। Let f and g be real function defined by f x equals to root of x plus two and g x जो है root of four minus x square. अब आपको ये सारी चीज़ें फाइंड करनी है, f plus g, f minus g, f into g, f upon g, f f and g g. देखिए ये सारी चीज़ें तो मैंने समझा दी हैं, ये एफ और एफ, जी और जी क्या है, देखिए कुछ नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। एफ और एफ मतलब मुझे f x multiplied by f x, ठीक है, यानी एफ स्क्वायर आपको निकालना है। Similarly g, g x into g x, तो f x into f x क्या हो जाएगा, देखिए यहीं पे आप बता सकते हो root of x plus two into root of x plus two, तो इसका रूट हट जाएगा, एक्स प्लस टू बचेगा बस, सिंपल है ना। फिर यहाँ पे एफ जो है आपको क्या बोला एक्सपोनेंशियल फंक्शन, और जी आपको क्या बोला है लॉगरिथमिक फंक्शन। ठीक है, तो आ, आपको ये सारी चीज़ें फाइंड करनी है। एफ प्लस जी वन दिया हुआ है, एफ जी वन दिया हुआ है, थ्री एफ वन दिया हुआ है, फाइव जी वन दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे सिर्फ f plus g, f plus g निकालने के लिए बोला था तो मैं क्या करता था, f x plus g x निकालता था। यहाँ पे एफ प्लस जी और वन दिया हुआ है तो आपने यहाँ पे करना क्या है, पहले तो f x plus g x निकालना है। ठीक है, अब देखिए एफ एक्स यहाँ पे क्या है, आ, मैं आपको बता देता हूँ, जस्ट एक छोटा सा हिंट। देखिए एफ आपको बोला एक्सपोनेंशियल, यानी एफ एक्स क्या हो गया ई एक्स। अच्छा जी आपको क्या बोला है लॉग, लॉग एक्स हो गया। अब मुझे एफ प्लस जी वन निकालना है तो सबसे पहले तो मैं एफ प्लस जी निकालूंगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा e x plus log x हो जाएगा। ठीक है, एफ प्लस जी एक्स मुझे क्या मिल जाएगा e x plus log x. अब एफ प्लस जी वन यानी पहले मैं एक्स के फॉर्म में निकाल लूंगा जो भी ऑपरेशन दिया है, अब इसमें मुझे वन पुट करना है, यानी ई की power one plus log of one. अब मुझे वैल्यू जैसे मैंने आपको बताया लॉग वन जीरो होता है और ई वन क्या हो जाएगा ई हो जाएगा, तो वो आपका आंसर जो है लिखना है। सिमिलरली यहाँ पे पहले f x into g x निकालो, फिर उसमें एक्स की वैल्यू वन पुट करो। यहाँ पे पहले तो देखिए एफ एक्स जो भी है उसमें x की जगह वन पुट करना है, फिर उसको थ्री टाइम्स करना है, ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे भी मुझे क्या करना है, जी एक्स जो भी है उसमें x की वैल्यू पहले वन पुट करनी है, उसके बाद उसका फाइव टाइम्स करना है, ठीक है ना। इसको आप बेसिकली फाइव टाइम्स जी वन ऐसे लिख सकते हो, मतलब जी एक्स मुझे जो भी मिलेगा उसका फाइव टाइम्स करना है, यहाँ पे एफ एक्स जो भी मिलेगा उसमें एक्स की वैल्यू वन पुट करके उसका थ्री टाइम्स करना है, ठीक है। इतनी सी कहानी है, सिंपल है, आप कर सकते हैं। आगे देखते हैं, ये टॉपिक ऑलमोस्ट ओवर हो चुका है, इसमें कुछ डोमेन एंड रेंज निकालने वाले हम क्वेश्चंस देखेंगे। आपको जैसे ये फंक्शन दिया f x equals to one upon under root में है एक्स माइनस मॉड एक्स, आपको इसका डोमेन निकालना है। तो अब देखिए ऐसे क्वेश्चंस का हम डोमेन कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे मुझे मॉड फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है ना, तो मुझे क्या करना है कि ये जितने भी फंक्शन दिए, जैसे स्क्वायर रूट फंक्शन दिया है, मॉड फंक्शन दिया है, ठीक है ना, तो <clears throat> मुझे इन सब की क्या रिस्ट्रिक्शन है वो ध्यान में रखनी है। जैसे मॉड फंक्शन मुझे मालूम है ऑलवेज पॉजिटिव, लेकिन हमें एक और चीज़ बताइए, x is equal to like mod x is equal to x whenever x is greater than or equal to zero and it is negative x when x is less than zero, ठीक है। ये मॉड फंक्शन हमने समझा हुआ है। देन स्क्वायर रूट फंक्शन हमने देखा है कि स्क्वायर रूट ऑफ x, यहाँ पे this x has to be greater than or equal to zero, ठीक है। देखिए यहाँ पे ना बहुत सारे फंक्शन जो इकट्ठे हैं, एक तो मॉड फंक्शन हो गया, देन स्क्वायर रूट फंक्शन हो गया, और स्क्वायर रूट के रिस्ट्रिक्शन क्या है, x is greater than or equal to zero, ठीक है। ये कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, स्क्वायर रूट के अंदर कोई भी नेगेटिव नंबर आ गया तो ये अनडिफाइन हो जाएगा, ठीक है ना, मतलब रियल नंबर नहीं होगा। अच्छा, ठीक है ना, undefined, by undefined I mean वो कोई रियल नंबर नहीं मिलेगा, हाँ इमेजिनरी नंबर मिल सकता है, जो कि आप आगे कॉम्प्लेक्स नंबर टॉपिक में पढ़ोगे। Okay, then we have reciprocal function also, और देखिए वन अपॉन समथिंग, तो रेसिप्रोकल फंक्शन में आ, हमें रिस्ट्रिक्शन क्या होती है कि जो डिनोमिनेटर है this should not be equal to zero, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए मुझे क्या करना है कि ये जो total under root of whatever है ये नॉट इक्वल टू जीरो तो होना चाहिए, है ना। That means under root of x minus mod x this should not be equal to zero. इस बात का मुझे ध्यान रखना है, क्योंकि अगर ये जीरो हो गया तो ये अनडिफाइन हो जाएगा। ये जीरो वाले सारे चीज़ें जो है मुझे एक्सक्लूड करनी है। अच्छा, दूसरी चीज़ स्क्वायर रूट है हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, नेगेटिव मुझे नहीं मिलना चाहिए। अच्छा, अब हम देखते हैं यहाँ पे कि देखिए x है माइनस मॉड x है। अब यहाँ पे देखिए मैं दो ही केस बना सकता हूँ, x ग्रेटर देन जीरो और x लेस देन जीरो, ठीक है, क्योंकि मॉड मुझे कहता है, देखिए मॉड दो केसेस में दो अलग अलग इसकी वैल्यूज होती हैं, like mod x is x when x is greater than or equal to zero, mod x is minus x when x is less than zero. अब इक्वल टू वाला हिस्सा तो हम ले नहीं सकते, क्योंकि द मोमेंट मैंने x is equal to zero लिया, वन अपॉन जीरो माइनस जीरो यानी कि जीरो, ये पूरा टर्म जीरो बन जाएगा और वो मुझे चाहिए नहीं, क्योंकि रेसिप्रोकल में मुझे जीरो नहीं चाहिए। अच्छा, one part is clear. Now अब उससे मुझे क्या हुआ कि ये इक्वालिटी वाला अगर मैंने हटा दिया तो मेरे पास x ग्रेटर देन जीरो और x लेस देन जीरो, ये दो केसेस बचे, ठीक है। तो डोमेन निकालने के लिए हमें यही ध्यान रखना पड़ता है। अब आगे हम देखते हैं कि मेरे पास ये दो केस जो बचे हैं x greater than zero and x less than zero, वहाँ पे ये फंक्शन कैसे बिहेव कर रहा है। तो मैं अभी सिर्फ इतने पोर्शन की बात करता हूँ, x माइनस मॉड x। अब देखिए when x is greater than zero, जब x ग्रेटर देन जीरो होता है तो मॉड x क्या हो जाता है, x हो जाता है। तो उस सिचुएशन में ये जो सिर्फ इस रूट के अंदर वाला जो फंक्शन है क्या बन जाएगा, x माइनस एक्स बन जाएगा, and that is zero. That is not desirable क्योंकि मुझे ये जीरो चाहिए ही नहीं यहाँ पे। That means x greater than equal to zero तो हो ही नहीं सकता, तो डोमेन में जीरो तो हम नहीं ले सकते। ग्रेटर देन जीरो मतलब कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर नहीं ले सकते। अच्छा, अब हम नेगेटिव रियल नंबर्स की बात करते हैं, ठीक है। तो अब हाँ, इतना समझ में आया? हम्म, मुझे इसका डोमेन निकालना है। डोमेन का मतलब, हाँ, आपको क्वेश्चन में बोला f x is equal to this and मुझे इसका डोमेन निकालना है। डोमेन का मतलब मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या क्या इनपुट कर सकता हूँ। तो जीरो मैं इनपुट नहीं कर सकता, अनडिफाइन हो रहा है। पॉजिटिव मैं इनपुट नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे देखा the moment x greater than zero है मॉड एक्स एक्स बन जाएगा और ये एक्स माइनस एक्स यानी कि जीरो मिल रहा है और मुझे डिनोमिनेटर में जीरो किसी भी हालत में नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसके डोमेन में जीरो भी नहीं हो सकता, कोई भी पॉजिटिव नंबर भी नहीं हो सकता। अब हम नेगेटिव नंबर पे आते हैं तो देखते हैं नेगेटिव नंबर में कोई बात बन रही है क्या। अब देखिए, मुझे मालूम है when x is less than zero mod x क्या बन जाता है, माइनस एक्स, ठीक है। तो ये जो पोर्शन है x माइनस मॉड एक्स, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, x माइनस, अब मॉड x क्या बन गया, माइनस एक्स, तो मैं इसको लिख लूंगा x माइनस माइनस एक्स जो कि बन जाएगा x प्लस एक्स यानी कि टू एक्स, ठीक है। इतना समझ में आया? मैं इसको एक बार क्लीन कर दूं, आपको ये ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। चलिए एक बार मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखिए मैंने x माइनस मॉड एक्स की पहले तो वैल्यू निकालनी है, ठीक है, और uh, हमने केस लेना है x when x is less than zero, ठीक है। ग्रेटर देन जीरो वाल से तो बात नहीं बन रही है, इक्वल टू जीरो से भी बात नहीं बन रही है, लेस देन जीरो में क्या बात बन रही है वो हम देखेंगे। तो अब देखिए लेस देन जीरो में जैसे कि मैंने पढ़ा mod x is equal to minus x, तो ये हो जाएगा x माइनस माइनस एक्स यानी कि माइनस माइनस प्लस, तो ये x प्लस एक्स यानी कि टू एक्स बन जाएगा। तो अब देखिए देखने में क्या लग रहा है, one upon under root two x देखने में ये लग रहा है। अब देखने में ये लग रहा है कि भाई one upon under root two x तो भाई हो सकता है, है ना, लेकिन नहीं। ऐसे क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे कंडीशन क्या डाली है, x is less than zero.
मतलब कोई भी negative number. One upon under root two x मिल रहा है, अब x की वैल्यू में अगर माइनस वन डालता हूँ तो ये हो जाएगा one upon minus one into two यानी कि माइनस टू। अब नेगेटिव नंबर का तो रूट हम निकाल ही नहीं सकते, यही हमने पढ़ा कि स्क्वायर रूट फंक्शन में नेगेटिव नहीं होना चाहिए, तो नेगेटिव वाली बात आ गई। अब मैं कोई भी नेगेटिव वैल्यू डालूंगा यहाँ पे x की जगह, because x is less than zero, तो मुझे नेगेटिव ही मिलेगा। That means less than zero पे भी हम कोई मतलब वैल्यू जो है यहाँ पे नहीं निकाल पा रहे। तो इसका ये मतलब हुआ कि ये फंक्शन ना तो पॉजिटिव रियल नंबर्स में इनपुट करने से ये फंक्शन डिफाइन हो पा रहा है, ना ही नेगेटिव रियल नंबर्स में ये फंक्शन जो है डिफाइन हो पा रहा है, ना ही जीरो पे ये फंक्शन डिफाइन हो पा रहा है। तो बेसिकली इसका जो डोमेन है क्या होगा, इसका डोमेन इज, हाँ क्या बोलेंगे भाई, कोई भी रियल नंबर इसमें आ ही नहीं रहा है तो इसका डोमेन कुछ है ही नहीं, मतलब मैं इसमें कुछ डाल ही नहीं सकता हूँ, नल सेट। ठीक है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि अब डोमेन निकालने के लिए मुझे करना क्या है कि डोमेन माना इसमें मैं x की क्या वैल्यू इनपुट कर सकता हूँ, और देखिए मुझे कोई भी ऐसी वैल्यू इनपुट नहीं करनी है जिससे इसका डिनोमिनेटर जीरो बन जाए या स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव आ जाए। ठीक है, दो चीज़ें। मोरओवर इस मॉड फंक्शन का मुझे ध्यान रखना है कि भाई ये लेस देन जीरो कैसे बिहेव कर रहा है, ग्रेटर देन जीरो कैसे बिहेव कर रहा है। तो जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ है वो मैं ले लूँ, है ना। अगेन यहाँ पे रेसिप्रोकल फंक्शन है, मॉड फंक्शन है, स्क्वायर रूट फंक्शन है, जैसे प्रीवियस क्वेश्चन था, बस यहाँ पे बीच में एक प्लस साइन आ गया। डोमेन निकालेंगे तो देखिए जीरो वाला case like x equals to zero, ये वाला केस तो वैसे भी रूल आउट हो जाएगा, क्योंकि द मोमेंट मैं यहाँ पे जीरो पुट करूंगा, ये भी जीरो ये भी zero, one upon zero, square root of zero is zero, तो ये अनडिफाइन हो जाएगा। तो ये तो रूल आउट हो गया, मतलब x जीरो तो हो ही नहीं सकता। मेरे पास दो केस बच जाते हैं, x ग्रेटर देन जीरो और x लेस देन जीरो, है ना, क्योंकि मॉड फंक्शन है ये ग्रेटर देन जीरो पे अलग बिहेव करता है, लेस देन जीरो पे अलग बिहेव करता है, माना इसकी डेफिनेशंस अलग अलग है, है ना, रहता तो ये पॉजिटिव ही है। तो अब हम पहला केस लेते हैं x ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। उस सिचुएशन में मैं सिर्फ इतने हिस्से को पहले देखता हूँ क्या हो रहा है। तो देखिए x प्लस मॉड x क्या बन जाएगा, हम्म, x प्लस मॉड x बन जाएगा x प्लस x। ऐसे क्यों? क्योंकि whenever x is greater than zero, mod x जो है x होता है, है ना। अभी मैंने आपको बताया mod x is equal to x and mod x is equal to minus x। कब? जब x लेस देन जीरो है, जब x ग्रेटर देन जीरो है। तो x ग्रेटर देन जीरो है तो x मॉड x जो है x होता है। तो इस मॉड x को मैंने क्या किया, x लिख लिया, x प्लस x यानी कि टू एक्स, ठीक है। और यहाँ पे x हमने क्या अज्यूम किया हुआ है, ग्रेटर देन जीरो, तो ऑब्वियसली टू एक्स क्या बन जाएगा, पॉजिटिव। तो f x one upon under root two x where x is positive, तो ऑब्वियसली ये डिफाइंड है, ठीक है ना। जीरो हम पहले ही रूल आउट कर चुके हैं, मतलब यहाँ पे इतना तो मुझे समझ में आ गया कि ये ज़ीरो से बड़ा कोई भी नंबर मैं यहाँ पुट करूँ अप टिल इन्फिनिटी, मतलब ऑल पॉजिटिव रियल नंबर्स, तो उसको हम लिखेंगे कैसे, ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी, है ना। ज़ीरो पे मैंने ओपन किया हुआ, मतलब मैं ज़ीरो इंक्लूड नहीं कर सकता क्योंकि उसको पहले ही हटा चुके हैं। तो ये हमने देखा कि भाई ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी के बीच में, मतलब एनी पॉजिटिव रियल नंबर मैं यहाँ पे इनपुट कर सकता हूँ, ठीक। तो पहला केस तो हो गया। अब ये दूसरा केस लेते हैं, हाँ, when x is less than zero. अच्छा, जब x लेस देन ज़ीरो है तो मॉड x क्या बन जाएगा, माइनस एक्स, जैसे कि यहाँ पे बताया आपको। तो अब ये जो फंक्शन है x प्लस मॉड x है ना, सिर्फ इतना पोर्शन, ये बन जाएगा x माइनस एक्स, क्योंकि मॉड x माइनस एक्स होता है, तो ये बन जाएगा ज़ीरो। ऑब्वियसली ये नेगेटिव रियल नंबर्स में क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड। देयरफॉर इसका डोमेन, मतलब मैं क्या इनपुट कर सकता हूँ, सिर्फ पॉजिटिव रियल नंबर ही इनपुट कर सकता हूँ। देयरफॉर डोमेन क्या हो गया, ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी, जिसको हम ऑल पॉजिटिव रियल नंबर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है।